दोस्तो वो जिन लोगों के शरीर में बहुत सारी तकलीफें हो चुकी हैं, बहुत सारी समसें, बहुत सारी बिमारिया हो चुकी हैं और उन्होंने अपनी जीने की आशा छोड़ दी है, तो आपके लिए ये नुस्का बहुत फाइदेमंद है, ये नुस्का सिर्फ एक ही थाइदेमं रोजाना करता है, तो वो हमेशा ही स्वस्त रहेगा, दोस्तो अगर इसके फाइदों की बात करें, तो ये दिल को हमेशा तंदुरूस्त रखता है, पीलिया से बचाकर रखता है, पाजन शक्ती को दरुस्त करता है, नसों के उपर नस चड़ जाती है, नसे लोर हो जाती है उस समस्य को दूर करता है गटिया वाई की समस्य को दूर करता है इसका सेवन आप जरूर कीजिए यह anti-aging होता है अगर आपको acidity बनती है तब भी आप इसका सेवन जरूर कीजिए दोस्तों यह detox करता है बोडी को यानि कि बोडी में से सारे कच्छे को दूस्या है diabetes की समस्या है तो भी इसका सेवन आप जरूर कीजिए दोस्तों यह साधारन सा जूस है गेहू के जवारे का दोस्तों गेहू के जवारे का जूस आपको बहुत असानी से market से मिल जाएगा इस गेहू के जवारे की अंदर एक chlorophyन नाम का तत्व पाय जाता है जो ह और कोई दवाई लेने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी अगर किसी इंसान को गेहू से allergy है यानि कि gluten से allergy है फिर भी वो इसका सेवन करके अपनी इस allergy को दूर कर सकता है दोस्तों इस wheat grass के juice के अंदर calcium बहुत अच्छी मात्रा में होता है इसमें iron बहुत अच्छी मात्रा में हो अच्छी मात्रा में होता है magnesium amino acid बहुत अच्छी मात्रा में होते है इसमें nutrition value बहुत जादा है आपको इसका सेवन रोजाना करना जरूरी है दोस्तों इस गेहू के जवारे के juice के अंदर fiber बहुत अच्छी मात्रा में होता है तो जिनको भ्यंकर से भ्यंकर कब्ज की समस्या लोग रोजाना इस juice के सेवन जरूर करें दोस्तों इस juice का सेवन आपको आपको 6 ml रोजाना करना है खाली पेट नहीं किया जाता इसका सेवन आपने इसका सेवन खाना खाने से 20 मिनत पहले करना है 20 मिनट पहले, लंच से 20 मिनट पहले, डिनर से 20 मिनट पहले, ऐसा करने से जो भी आप खाना खाएंगे, वो बहुत अच्छे से पच जाएगा और ये हमारी बाडी में पचने के साथ साथ बाडी को डिटॉक्स भी कर देगा, बुरे कॉलेस्ट्रोल को भी बाडी से बाहर कर देगा, नसों को मजबूती देदेगा, दोस्तो अगर किसी का लीवर अच्छे से काम नहीं करता, फैटी लीवर की समस्या हो चुकी है, फिर भी भी इसका सेवन रोजाना जरूर करें, ये आपकी इम्मिनिटी पावर को आपकी फैवर में कर देगा, इसकी इलावा ये हमारे लीवर और आन्तों को क्लीन करने का, साफ करने का काम करता है, दोस्तो एक सबसे बड़ी एक और इसकी खासित है, ये खून को साफ भी करता है, अगर कोई भी चीज खून को साफ करेगी और खून को बढ़ाएगी तो इसका मतलब यह हुआ कि यह वो चीज है जो हमारे दिल को हमेशा तंद्रुस्त रखेगी, हमारे हाट को हमेशा हेल्दी रखेगी. दोस्तो इस गेहों कि जवारे के जूस के अंदर सो से भी ज़्यादा न्यूट्रियन पाए जाते हैं जो कि BP को कंच्रोल करता है, बुरे कॉलेस्ट्रोल को शरी से बाहर करता है, अगर आपकी बाल बहुत ज़्यादा जढ रहे हैं, बहुत रूखे हो रहे हैं, तब भी आप जूस का सेवन रोजाना ज़रूर करें, अगर आपकी स्किन पर ग्लो नहीं है, पेंपर बहुत ज़्यादा निकलते हैं, आप अपने बॉड़ी को डिटॉक्स करना चाहते हैं, फिर भी आप इस जूस का सेवन रोजाना ज़रूर करें, दोस्तों से लेने का तरीका बहुत ह आपकी साधारन है, खाना खाने से पहले लेना है, 50-70 ml के करीब लेना है, इसमें आप थोड़ा सा पानी मिक्स कर लीजिए और इसे पी लीजिए दिन में दो बार, दोस्तो बहुत फाइदेमन चीज है, आप इसका सेवन गर्मिया सर्दियां कभी भी कर सकती है, दोस्तो ये थ आप इस जूस को पीना शुरू कर दीजिए, दोस्तो अगर आपके कोई भी सवाल है, तो आप जरूर पूछिए, आपकी हर एक सवाल का जवाब जरूर दिया जाएगा, मिलते हैं दोस्तो नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद,